तो iPhone 14 और iPhone 15 लॉन्च होने के बाद भी स्टिल iPhone 13 की डिमांड काफी ज्यादा बनी हुई है अभी भी। और डिमांड हो भी क्यों ना कि आज की डेट में जहां पे आपको iPhone 15 75 से अस्सी हजार रुपए के आसपास मिलता है और iPhone 14 लगभग 60 से पैंसठ हजार रुपए के आसपास मिलता है, वहीं पे iPhone 13 सेल के दौरान पचास हजार के नीचे मिल जाता है। और बजट आईफोन्स के रेंज में ये सबसे ज्यादा वैल्यू फॉर मनी मॉडल है। हालांकि अभी भी iPhone 13 क्यों बेस्ट है इसके लिए मैंने अलग वीडियो बनाया हुआ है, आई बटन में या डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा जहां पे क्लिक करके आप उस वीडियो को देख पाएंगे। तो बहुत दिनों से कई सारी वीडियोस पे कमेंट आ रहे थे कि क्या iPhone 13 ब्लॉगिंग के लिए बेस्ट है, क्या iPhone 13 रील बनाने के लिए अच्छा है, या कई सारे लोग जानना चाहते थे कि iPhone 13 में iOS 17 का अपडेट आने के बाद क्या इसका कैमरा डाउनग्रेड हुआ है या इसके कैमरे में कुछ इंप्रूवमेंट हुई है। तो कुल मिला के ये सारे सवाल कैमरा से ही रिलेटेड थे। तो आज की वीडियो में iPhone 13 का डिटेल में कैमरा टेस्ट करके आपको दिखाऊंगा, वीडियोज और फोटोज दोनों का, कि iOS 17.2 के अपडेट के बाद इसका कैमरा कैसा परफॉर्म करता है। तो सबसे पहले मैंने अलग अलग सिचुएशन में जो फोटोज ली हैं उन फोटोज का सैंपल पहले देख लेते हैं, फिर बाद में हम देखेंगे कि iPhone 13 वीडियोज में कैसा परफॉर्म करता है। तो शुरुआत करते हैं इस सेल्फी से जो कि आउटडोर में ली गई है और ये दोपहर के टाइम में सेल्फी ली गई है, लेकिन मैं पेड़ के नीचे खड़ा था तो यहाँ पे मेरे फेस पे धूप वगैरह नहीं पड़ रही है। तो यहाँ पे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इसकी सेल्फी कैमरे से कैसी डिटेल आ रही है। मैं आपको फोटोज में बिना कोई छेड़छाड़ किए एकदम ओरिजिनल सैंपल दिखा रहा हूँ, जिससे कि आपको ये अंदाजा लग पाए कि इसका कैमरा कैसा परफॉर्म करता है। बढ़ते हैं अगले फोटो की तरफ। तो ये फोटो भी मैंने सेम लाइटिंग सिचुएशन में ली है जब सूरज सर के ऊपर था और मैं पेड़ के नीचे खड़ा था। ये फोटो भी फ्रंट कैमरे से ही ली गई है और यहाँ पे डिटेल वगैरह ठीक ठाक है, फेस भी बिल्कुल नेचुरल आया है और जो भी कलर्स वगैरह है वो एकदम इसने नेचुरल कैप्चर किए हैं। बढ़ते हैं अगले फोटो की तरफ। तो ये फोटो इसके बैक कैमरे से ली गई है, हालांकि इसके तीनों ही कैमरे 12-12 मेगापिक्सल के हैं, उसके बावजूद जो इसका रियर मेन कैमरा है उसमें गजब की डिटेल आती है। यहाँ पे देख पाएंगे कि अगर मैं जूम कर रहा हूँ तो यहाँ पे मच्छर मक्खी भी दिख जा रहे हैं जो गाय के ऊपर बैठे हुए हैं। तो ये फोटो भी मैंने बैक कैमरे से ही लिया है और दिन के टाइम में ये फोटो लिया है। यहाँ पे भी देख पाएंगे कि फोटो काफी शार्प और क्लियर आई है और कलर भी इसने बिल्कुल एकदम एक्यूरेट कैप्चर किया है। अब ये फोटो भी मेन कैमरे से ली गई है और यहाँ पे एक चीज मुझे अच्छी लग रही है कि फोटो में डिटेल और शार्पनेस तो है ही, इसके साथ ही जो भी कलर यहाँ पे कैमरा कैप्चर कर रहा है वो काफी नेचुरल कलर कैप्चर कर रहा है, अपनी तरफ से कोई भी कलर इसमें बूस्ट नहीं कर रहा है। इसके अलावा ये जो अगली फोटो है ये अल्ट्रा वाइड कैमरे से सेम सिचुएशन में सेम जगह पे ली गई है और देख सकते हैं कि ये कैमरा भी काफी अच्छा परफॉर्म कर रहा है डे लाइट के टाइम पे। इसके अलावा ये फोटो भी मेन कैमरे से ली गई है और यहाँ पे आप देख पाएंगे कि जूम करने के बाद भी डिटेल काफी अच्छी खासी है। और ये अगली फोटो अल्ट्रा वाइड कैमरे से ली गई है, इसमें भी जूम करने के बाद डिटेल है लेकिन मेन कैमरे जितनी नहीं है। अब अगली जो फोटो है वो भी मेन कैमरे से ली गई है। अब यहाँ पे थोड़ा सा एक प्रॉब्लम मुझे नोटिस हुआ, वो ये कि अगर किसी भी छोटे से ऑब्जेक्ट पे आप टैप एंड फोकस करते हैं ऑब्जेक्ट के बिल्कुल नजदीक जाके, तो कैमरा इतना इजीली फोकस नहीं होता उस ऑब्जेक्ट पे। अब जैसा कि आप देख पा रहे हो कि मैंने इस पार्ट पे टैप करके फोकस किया था, जबकि फोकस यहाँ पे शिफ्ट हो गया, और जबकि मैंने कई बार ट्राई करके तब ये फोटो लिया था, उसके बावजूद भी ये नीचे के जो भाग है वो फोकस में है और ये जो ऊपर का भाग है ये फोकस में नहीं है। अब ये जो फोटो है ये मैंने 5x digital zoom करके लिया है। जैसा कि आपको पता होगा कि iPhone 13 में कोई भी ऑप्टिकल जूम नहीं है, इस हिसाब से आप डिटेल का अंदाजा लगा पाएंगे। अब ये जो अगली फोटो है ये भी डे लाइट सिचुएशन में ली गई है और मेन कैमरे से ली हुई फोटो है नॉर्मल मोड में। उसके बावजूद भी यहाँ पे आप देख पाएंगे कि बैकग्राउंड की चीजों को इसने अच्छे से ब्लर किया है और इसका जो मेन फोकस एरिया है उस पर इसने काफी अच्छा खासा डिटेल कैप्चर किया है। लेकिन फिर से इस अगली फोटो में आप देख पाएंगे कि यहाँ पे मैंने टैप करके फोकस करने की कोशिश की थी, लेकिन उसके बावजूद फोकस यहाँ पे हुआ है और यहाँ पे ऊपर की तरफ जहां मैंने फोकस करने की कोशिश की थी वो एरिया ब्लर हो गया है। तो फोकसिंग इशू है अगर आप किसी छोटे से सब्जेक्ट पे टैप करके फोकस करते हैं तो। वहीं पे ये अगले शॉट में आप देख पाएंगे कि यहाँ पे मैंने बहुत कोशिश किया, उसके बाद इसने इस फूल पे फोकस किया और एक बार जब फोकस हो गया उसके बाद जब मैंने पिक्चर क्लिक किया तो डिटेल खुद यहाँ पे आप देख पाएंगे कि कितना अच्छा डिटेल इसने कैप्चर किया है। इसके अलावा ये अगली फोटो में आप देख पाएंगे कि ये छोटे से फल को जो कि एक लड्डू के आकार का है उसको गजब डिटेल में कैप्चर किया है यहाँ पे कैमरे ने। इसके अलावा कलर वगैरह काफी एक्यूरेट है। अब ये जो अगला फोटो है ये लिया गया है इंडोर लाइटिंग सिचुएशन में, जहाँ पे सामने की तरफ सिर्फ एक सॉफ्ट बॉक्स की लाइट जल रही थी। इसके अलावा रूम की और सारी लाइटें बंद थी और उस सिचुएशन में ये फोटो ली गई है फ्रंट कैमरे से और यहाँ पे आप क्वालिटी का अंदाजा लगा पाएंगे कि फोटो इंडोर लाइटिंग सिचुएशन में कैसी आ रही है। अब ये जो फोटो है ये बैक कैमरे से लिया गया है, ये भी इंडोर लाइटिंग सिचुएशन में ही लिया गया है। iPhone 13 का जो कैमरा है वो फेस को ज्यादा डार्क डार्क कर देता है, फेस के ऊपर इसने ओवर कॉन्ट्रास्ट और ओवर शार्पनिंग ऐड कर दिया है। इसके अलावा डिटेल में कहीं से कोई प्रॉब्लम नहीं है। लो लाइटिंग कंडीशन में भी ये अच्छी खासी डिटेल कैप्चर करता है और कलर्स वगैरह भी अच्छे कैप्चर करता है। इसके अलावा ये फोटो भी सेम सिचुएशन में ली गई है, लेकिन यहाँ पे पोर्ट्रेट मोड को मैंने यूज किया है। पोर्ट्रेट मोड में ये फेस को थोड़ा सा अच्छा दिखाता है, मतलब फेस पे कम कॉन्ट्रास्ट ऐड करता है, जिसकी वजह से चेहरा थोड़ा सा अच्छा दिखता है। इसके अलावा ये फोटो भी फ्रंट कैमरे से ली गई है और पोर्ट्रेट मोड में ली गई है, तो यहाँ पे भी आप देख पाएंगे कि फेस पे कॉन्ट्रास्ट कम है और इस फोटो में फेस थोड़ा सा अच्छा दिख रहा है। एज डिटेक्शन वगैरह भी ठीक ठाक ही मैं बोलूंगा। ये भी पोर्ट्रेट फोटो ही है, जूम करूं तो आप देख पाएंगे कि इसका जो एज डिटेक्शन है वो इतना अच्छा नहीं है। अब ये जो फोटो मैंने लिया है वो काफी टफ सिचुएशन में लिया है, मतलब यहाँ सिर के ऊपर डायरेक्ट सनलाइट आ रही है और मैंने कैमरे को कुछ इस एंगल में रखा है कि लेंस के ऊपर भी धूप पड़े और ये फ्रंट कैमरे की फोटो है। इसके अलावा ये फोटो मैंने बैक कैमरे से लिया है, सेम सिचुएशन में ऊपर से सनलाइट आ रही है और कैमरे के लेंस को मैंने कुछ इस तरह से रखा है कि लेंस के ऊपर भी धूप पड़े, उसके बावजूद भी इसने स्काई और फेस दोनों को अच्छे से मैनेज किया है। अब ये फोटो इंडोर लाइटिंग सिचुएशन में ली गई है, जहाँ पे एक सॉफ्ट बॉक्स की लाइट जल रही थी और यहाँ पे भी मैंने यही चीज नोटिस किया कि जब भी किसी छोटे ऑब्जेक्ट को मैं नजदीक से जाके फोकस करने की कोशिश करता हूँ तो वो ऑब्जेक्ट जल्दी से फोकस नहीं होता है। बहुत कोशिश के बाद थोड़ा सा डिस्टेंस मेंटेन करने के बाद वो ऑब्जेक्ट फोकस होता है, जैसे कि फूल का ये एरिया फोकस हुआ है। लेकिन उसके अलावा फोटो में और सब कुछ अच्छा है, कलर वगैरह अच्छे हैं। छोटे से फूल को अगर मैं जूम करता हूँ तो आप देख पाएंगे कि अच्छा डिटेल कैप्चर किया है कैमरे ने लो लाइट में रूम के अंदर भी। तो अब करते हैं iPhone 13 का वीडियो टेस्ट। ये जो वीडियो आप देख रहे हैं ये सिनेमैटिक मोड में शूट हो रहा है, यानी कि इसमें बैकग्राउंड ब्लर वाला ऑप्शन ऑन है। सिनेमैटिक मोड में आप मैक्सिमम 1080p।
तक की ही वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं और ये बैक कैमरे से मेन कैमरे से रिकॉर्ड हो रही है वीडियो।
तो ये रहा iPhone 13 का Cinematic Video जो कि रूम के अंदर शूट हो रहा है। फिलहाल अभी पूरी रूम की लाइटें बंद है, सामने की तरफ सिर्फ एक सॉफ्ट बॉक्स है और उसी की लाइट में ये वीडियो शूट हो रहा है। इससे आपको अंदाजा लग पाएगा कि इंडोर लाइटिंग सिचुएशन में इसका सिनेमैटिक मोड कैसे काम करता है।
तो ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है इसके वाइड एंगल कैमरे से 4K 60 FPS पे और आवाज़ भी इसके इंटरनल माइक्रोफोन से रिकॉर्ड हो रहा है। अगर आप इस फोन से ब्लॉगिंग वगैरह भी करना चाहते हैं तो वाइड एंगल कैमरे से आप ज़्यादा फील्ड ऑफ व्यू दिखा सकते हैं और ब्लॉगिंग के लिए वाइड एंगल कैमरा इसका परफेक्ट है।
तो ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है 4K 60 FPS पे और जो भी ऑडियो आप सुन रहे हैं वो फोन के इनबिल्ट माइक्रोफोन से रिकॉर्ड हो रहा है। मुझसे फोन की दूरी लगभग 3 से 4 फुट है, ये हाथ आप देख पाएंगे और मैं बिल्कुल नॉर्मल आवाज़ में बात कर रहा हूँ और ऑडियो का अंदाज़ा आप लगा पाएंगे कि बिना किसी एक्सटर्नल माइक्रोफोन का यूज किए फोन के इनबिल्ट माइक्रोफोन से ऑडियो कैसी आ रही है। एक बार मैं ऑटो फोकस चेक करा देता हूँ। तो यहाँ पे मैं कैमरे को मूव करूंगा और यहाँ पे आप ऑटो फोकस देख पाएंगे कि किस तरीके से ये फोकस कर रहा है। 4K 60 FPS पे ये वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है।
अब ये वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है 4K 60 FPS पे। सामने की तरफ सिर्फ एक सॉफ्ट बॉक्स है और मेरी जो वॉइस भी रिकॉर्ड हो रही है वो फोन के इंटरनल माइक्रोफोन से हो रही है। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इसकी वीडियो और इसके इनबिल्ट माइक की ऑडियो क्वालिटी कैसी है।
ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है फ्रंट कैमरे से 4K 60 FPS पे। ऊपर आप देख पाएंगे डायनेमिक रेंज ठीक ठाक आ रही है और चेहरे को भी इसने ठीक ठाक फोकस किया हुआ है। बैक साइड में देख सकते हैं सूरज किस डायरेक्शन में है, उसके बाद भी फेस पे अच्छा खासा एक्सपोजर इसने बैलेंस किया हुआ है। तो इस हिसाब से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि अगर आपको इसके फ्रंट कैमरे से ब्लॉगिंग वगैरह करना है तो फुटेज किस तरह की आएगी। और अभी जो ऑडियो भी आप सुन रहे हैं वो इसके इनबिल्ट माइक्रोफोन से ही रिकॉर्ड हो रहा है। और स्टेबलाइजेशन का तो अंदाजा आप लगा ही सकते हैं, मैं चल के दिखा देता हूँ। स्टेबलाइजेशन बहुत ही अच्छी है इसकी।
और ये रहे स्लो मोशन के कुछ क्लिप्स जिसको दिन के टाइम पे शूट किया गया है।
तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों को भी शेयर करें। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।